हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट चटपटी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, ये ना कचौरी है ना पकौड़ी, लेकिन देखने में इतनी टेस्टी और अट्रैक्टिव एकदम फुली फुली ये चटपटी रेसिपी फटाफट बना लेते हैं। यूनिक रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहली जो चीज़ लेना है वो है आलू। तो आलू को मैंने अच्छे से वॉश करके इसको बहुत कम पानी में बॉईल कर लिया है। इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल अंदर से ये ड्राई है। तो फ्रेंड्स, आलू आप छोटे साइज़ या बड़े साइज़ का कोई भी ले सकते हैं, बस इस बात का ध्यान रखना है कि आलू को बहुत ज़्यादा पानी में नहीं बॉईल करना है, नहीं तो आलू बहुत ज़्यादा पानी पी लेगा, जिससे हमारी रेसिपी बहुत परफेक्ट नहीं बनेगी। तो यहाँ मैंने एक कटोरी हरे मटर को बॉइल्ड कर लिया है, इसको इसमें डाल देंगे और इसको आलू मैशर से अच्छे से मैश कर लेंगे। इसको बहुत अच्छे से मैश कर लेना है ताकि इसमें कोई चंक्स वगैरह ना रहे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसको आलू मैशर से बहुत अच्छे से हमने मैश कर लिया है। यहाँ आप ग्रेटर से आलू को कद्दूकस मत करिएगा, नहीं तो बहुत चिपचिपा हो जाएगा। और यहाँ आधा कटोरी से ज़्यादा हमने ब्रेड क्रम्स ले लिया है, इसको भी ऐड कर देंगे। एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट के डाल देना है। लहसुन को हमने यहाँ क्रश कर लिया है, इसको भी डाल देंगे और अदरक भी क्रश करके ही डालना है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस नाश्ते में। और हरी मिर्च को बारीक काट के डालना है, तो हरी मिर्च आप जैसा खाते हो उस हिसाब से तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती, स्वादानुसार नमक और आधा चम्मच मैगी मसाला और आधा चम्मच यहाँ हम चाट मसाला ऐड कर देंगे। इससे बहुत ही चटपटा बनेगा। एक चम्मच इसमें रिफाइंड तेल डालेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स इस तरीके से करना है ताकि ये बिल्कुल एकदम डो फॉर्म में आ जाए, क्योंकि आलू का ये जो मिक्स है बहुत ही परफेक्ट रहेगा, तभी हमारी रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और बिल्कुल फटेगी नहीं। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं कि बिल्कुल ये डो फॉर्म में आ गया है। थोड़ा सा अब हाथों पर तेल लगाएंगे, यहाँ आप पानी भी लगा सकते हैं, तो मैंने पानी का यूज किया है। पानी को हाथों पर अच्छे से स्प्रेड कर लेना है और इसमें से जैसे हम रोटी के लिए लोई लेते हैं उससे थोड़ा सा छोटा लेंगे और इसको हाथों पे ऐसे गोल गोल घुमाते हुए एक बॉल शेप में बना के थोड़ा सा इसको फ्लैट कर लेंगे, कुछ इस तरीके से। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से सारा हम बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने चार बना लिया है और अब हम एक काम और फटाफट कर लेते हैं। तो हमने एक अलग से बाउल ले लेना है और इसमें दो चम्मच मैदा डाल देना है। आप यहाँ गेहूं का आटा भी यूज कर सकते हैं। इसमें हम एक चम्मच रिफाइंड तेल ऐड कर देंगे, स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे, थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती, आधा चम्मच साबुत जीरा और दो चम्मच यहाँ सफ़ेद तिल डाल देंगे।
और आधा चम्मच कलौंजी डाल देंगे। इससे बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका गाढ़ा सा घोल बना के तैयार करेंगे। बहुत पतला घोल नहीं बनाना है, एकदम मीडियम कंसिस्टेंसी का घोल बनाना है, ना तो बहुत गाढ़ा हो ना तो बहुत पतला हो। तो फ्रेंड्स, ये जो हमने चीज़ें इसमें ऐड की हैं, इससे नाश्ता देखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से अच्छे से फेंट के स्मूथ पेस्ट बना लेना है। अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा है तो मैंने थोड़ा सा पानी और इसमें ऐड कर दिया है और आप देख सकते हैं अब जो इसकी कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है। ये ना तो बहुत गाढ़ी है और ना बहुत पतली है। मैं यहाँ स्पून की हेल्प से दिखा देती हूँ, ये देखिए, इससे नाश्ते पर कोटिंग बहुत अच्छी होगी। तो अब हम जो ये aloo का नाश्ता बना के रखे हैं, यानी टिक्की बना के रखे हैं, इसको इसमें डालेंगे और अच्छे से कोट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने तेल का यूज इसलिए नहीं किया था ये टिक्की बनाने के लिए, क्योंकि इस पर तेल लगा लेते तो बहुत अच्छे से ये कोटिंग नहीं होता है। पानी लगाने से बहुत अच्छे से कोटिंग हो जाता है। तो अब हम इसे फोक पे या ऐसे जो जाली वाला स्पैचुला होता है इस पर अच्छे से सेक कर लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा बैटर है वो निकल जाए और हम इसमें कढ़ाई में तेल गरम करके और डालते जाएंगे। तो एक एक नाश्ते को ऐसे ही डालेंगे फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा नाश्ते को एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो ये चिपक सकता है। तो थोड़ा देर डालने के बाद हम एक दो मिनट रुकने के बाद तब हम इसको पलटेंगे। तुरंत इसको पलटना नहीं है, जब ये सेट हो जाएगा तभी हमें पलटना है और इसको हाई फ्लेम पर बिल्कुल फ्राई नहीं करना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको अलटते पलटते हुए एकदम गोल्डन कलर आने तक इसको फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कलर अभी वाइट है, तो इसका कलर चेंज धीरे धीरे होगा। तो आप बिल्कुल पेशेंस से इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करिएगा, बिल्कुल जल्दीबाजी मत करिएगा, नहीं तो ऊपर से जल जाएगा और नाश्ते का टेस्ट जो है एकदम ख़राब हो जाएगा। तो हमें एकदम पेशेंस से इसको धीरे धीरे अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। और फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा आ गया है। इससे ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना है। तो अब हम नाश्ते को निकाल लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा कलर है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होता है, ऊपर से एकदम क्रिस्पी ये नाश्ता बनके तैयार होता है। तो इस तरीके से जब हमारा नाश्ते का कलर एकदम चेंज हो जाएगा तब हम इसको एक एक नाश्ते को अलट पलट के फिर हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये नाश्ता बहुत ही लजीज बन के तैयार हुआ है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप हरी चटनी के साथ या इमली की मीठी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ इसे मीठी चटनी के साथ सर्व किया है, इमली का मैंने बनाया था। तो फ्रेंड्स, इस चटनी के साथ तो इसका टेस्ट एकदम औसम होता है। नाश्ते की ये रेसिपी आपको कैसी लगी, मैं यहाँ आपको एक तोड़ के दिखा देती हूँ, अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है। तो फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये नाश्ता आपको कैसा लगा। और चैनल पर अगर जो पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। जय श्री हरि।